नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी Class 4 की worksheet no. 109A, जो कि आपके पाठ-सुनीता की पहिया कुर्सी से ली गई है। और ये वर्कशीट जो आपको करनी है वो आपको करनी है 15 नवंबर 2021 के दिन, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं ये वर्कशीट। पर वर्कशीट शुरू करने से पहले सेम आपको आपकी क्लास, उसका सेक्शन, आपका नाम और आपकी टीचर का नाम लिखना है। तो आइए शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि जब हम कुछ बोलते या पढ़ते हैं तो बीच में कुछ समय के लिए रुकते हैं। लिखते समय भी इस, इस थोड़े समय के ठहराव को दर्शाने के लिए विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। विराम का अर्थ है रुकना या ठहरना। अगर हम विराम का उचित प्रयोग ना करें तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। उदाहरण के लिए इन दोनों वाक्यों को पढ़िए। विराम का मतलब होता है रुकना, ठीक है, इसका मतलब ये रुकना। तो जब हम बोलते हैं या लिखते हैं तो हम थोड़े सा एक हल्का सा रुकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं रुकते हैं, हल्का सा रुकते हैं और उसके बाद हम दूसरा वाक्य है अपनी बात, दूसरी बात बोलना शुरू करते हैं। तो इन्हें ही कहा जाता है विराम चिन्ह। जब हम लिखते हैं तो ये विराम चिन्ह हम चिन्हों के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं। अगर हम इन विराम चिन्हों का प्रयोग ना करें तो जो अर्थ है वो खराब हो जाता है और उसका अनर्थ बन जाता है, यानी कि उसका गलत अर्थ बन जाता है। तो ये जो दो वाक्य दिए गए हैं जरा ऐसे पढ़ने की कोशिश करें। सुनीता रुको, सुनीता रोको मत जाने दो, ठीक है, यहाँ क्या है कि सुनीता रोको मत जाने दो, यानी किसी को रोक लो उसे जाने मत दो। और दूसरा वाक्य जो दिया गया ये वाला, इसमें लिखा है सुनीता रोको मत जाने दो, यानी कि सुनीता से कहा जा रहा है कि उसे रोकिए नहीं, उसे चला जाने दीजिए। जबकि पहले वाक्य में उसे क्या कहा जा रहा था कि उसे रोको, उसे जाने मत दो। तो दोनों के अर्थ क्या है वो बदल गए हैं ना। तो देखें, क्या आपने देखा कि एक छोटे से विराम चिन्ह की वजह से दोनों वाक्यों के अर्थ में कितना परिवर्तन आ गया। ये जो हमारा अल्प विराम था ये रोको के बाद जब लगा तो रोकने की कंडीशन थी, और जब मत के बाद लगा तो ना रोकने की कंडीशन आ गई, है ना। वाक्य रचना में विराम चिन्हों का बड़ा महत्व है। तो आइए बच्चों, आज हम जानते हैं कि हम वाक्य रचना में किस प्रकार विराम चिन्हों का प्रयोग करते हैं। तो विराम चिन्ह हम किस प्रकार से करते हैं? विराम चिन्ह बहुत सारे हैं, पर हम इस वाली वर्कशीट में आपके चार विराम चिन्हों के बारे में ही डिस्कस करेंगे। चलिए, जो चिन्ह बोलते या पढ़ते समय रुकने का संकेत देते हैं उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। यानी कि जब हम बोल रहे हैं और लिख रहे हैं तब जब हमें हल्का सा रुकने के लिए बोलते हैं तो उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। या, या कोई प्रश्न पूछते हैं उन वो चिन्ह जो लगाया जाता है उसे विराम चिन्ह ही कहा जाता है। आइए सीखते हैं लिखते समय इन चिन्हों को किस प्रकार दर्शाया जाता है। सबसे पहला है आपका पूर्ण विराम चिन्ह। पूर्ण विराम एक सीधा डंडा होता है, जो वाक्य के अंत में लगाया जाता है। पूर्ण विराम का प्रयोग वाक्य पूरा होने पर वाक्य के अंत में किया जाता है। जैसे मैं चौथी कक्षा में पढ़ती हूँ तो ये जो लगा हुआ है ये आपका पूर्ण विराम है। प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग प्रश्न पूछते या लिखते समय वाक्य के अंत में लगाया जाता है। प्रश्न का ये इस तरीके का होता है, ठीक है, जैसा आपने हंसिया देखा होगा ना, ऐसा उस तरीके से लगाया जाता है। जैसे तुम क्या कर रहे हो, तो इसका अंदाज़ा हम कैसे लगाते हैं, जब क्या, क्यों, कैसे, कहाँ, कौन, इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है तब हमें पता चल जाता है कि इसके अंत में विराम चिन्ह में प्रश्न सूचक चिन्ह ही आएगा। अल्प विराम जो जिसे हम इंग्लिश में कॉमा कहते हैं वो होता है। अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग वाक्य में थोड़ी देर के लिए रुकने के लिए किया जाता है। इसमें पूर्ण विराम से कम विराम दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें पूर्ण विराम की तरह पूरा वाक्य खत्म नहीं किया जाता है, बीच में रुककर दोबारा से वाक्य शुरू किया जाता है। जैसे सुनीता, रेनू और नेहा मेला देखने गए, तो ये जो सुनीता के बाद लगा है ये अल्प विराम है। विस्मयादि बोधक चिन्ह, विस्मयादि बोधक सीधा चिन्ह और उसके नीचे एक बिंदी लगी होती है। तो विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग दुख, आश्चर्य, खुशी, घृणा आदि भावों को प्रकट करने के लिए किया जाता है। जैसे वाह तुमने तो कमाल कर दिया, इस वाह के बाद जो है ये चिन्ह विस्मयादि बोधक चिन्ह है। उसी तरीके से छी, हाय, ओह, ये सब शब्दों के बाद इस तरीके का जो चित्र चिन्ह लगाया जाता है वो विराम विस्मयादि बोधक चिन्ह कहलाता है। आइए प्रश्न नंबर एक देखते हैं क्या दिया गया है। नीचे दिए गए विराम चिन्हों के सामने उनके नाम लिखिए। तो ये बिल्कुल सीधी लाइन में है, ये क्या है हमारा पूर्ण विराम है। इसका जरा हम रंग बदल लें, पूर्ण विराम। दूसरे नंबर पर है प्रश्न सूचक, तीसरे पर है विस्मयादि बोधक, ठीक है, और चौथे पर है आपका अल्प विराम। पहला है पूर्ण विराम, दूसरा प्रश्न सूचक, तीसरा विस्मयादि बोधक और चौथा अल्प विराम, ठीक है। अब करते हैं प्रश्न नंबर दो। नीचे लिखे वाक्यों में उपयुक्त उपयुक्त विराम चिन्ह लगाकर उन्हें अपनी कॉपी में लिखिए। चलिए, सुनीता थोड़ी देर रुककर उन्हें रस्सी कूदते गेंद खेलते देख रही है। तो सुनीता थोड़ी देर रुककर उन्हें रस्सी कूदते गेंद खेलते देख रही है। यहाँ पर दो विराम चिन्ह आएँगे, एक तो रस्सी कूदते के बाद अल्प विराम और गेंद खेलते देखती रही के बाद पूर्ण विराम।
ये सब लोग मेरी तरफ़ भला इस तरह क्यों देख रहे हैं? ये है प्रश्न सूचक चिन्ह, यानी कि वो पूछ रही क्यों देख रहे हैं? तुम्हारे पास यह अजीब सी चीज़ क्या है? क्योंकि यहाँ पर क्या है तो प्रश्न सूचक चिन्ह। अमित झट से सुनीता की पहिया कुर्सी के पीछे चढ़ गया। पूर्ण विराम। ठीक है? तो इस तरीके से पहले में आपके अल्प विराम और पूर्ण विराम, दूसरे में प्रश्न सूचक, तीसरे में ही प्रश्न सूचक और चौथे में पूर्ण विराम लगेगा। तो उम्मीद है अब आपको ये आओ बातचीत करें, ये लोग क्या बातचीत कर रहे होंगे, ये आपको अपने आप लिखनी है और अपने टीचर के साथ शेयर करनी है। तो उम्मीद करते हैं आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।